Hello Everyone, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। क्या आपको आपके investment पे पिछले 10 सालों में 190% का रिटर्न मिला है? पिछले 5 सालों में 98% का रिटर्न, पिछले 3 साल में करीबन 80% का रिटर्न। बहुत कम ऐसे इन्वेस्टर्स मिलेंगे जिनको इतना बढ़िया रिजल्ट्स अपने STOCK MARKET के investment से मिला है, लेकिन इस etf ने अपने इन्वेस्टर्स को ये रिटर्न दिया है और आने वाले 10 से 20 सालों में और भी बढ़िया रिटर्न्स ये etf अपने इन्वेस्टर्स को देगा। इसीलिए आज का वीडियो इस etf के ऊपर पूरा बेस्ड है और इस etf के बारे में आपको डिटेल में समझाऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। जिन इन्वेस्टर्स का माइंडसेट कंजर्वेटिव है, जिन्हें प्योरली लॉन्ग टर्म के लिए एक SIP के पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर लमसम पॉइंट ऑफ व्यू से MUTUAL FUND में इन्वेस्ट करना है, etf में इन्वेस्ट करना है, उनके लिए ये बेहतर ऑप्शन है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। इस etf के बारे में डिटेल में समझिए, बहुत ही बढ़िया etf है। आपके बच्चों के लिए, आने वाले जनरेशन के लिए आपको इस etf में अभी से investment करना चाहिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले जानते हैं इस etf के बारे में। और इस etf का नाम है निप्पॉन इंडिया इंफ्रा बीज, यानी infrastructure सेक्टर में आपका पैसा SIP के पॉइंट ऑफ व्यू से, फिर लमसम पॉइंट ऑफ व्यू से, जैसे भी आप investment करना चाहें आपका investment होगा। और हम जानते हैं कि पिछले 5 से 10 सालों में और आने वाले 25 सालों तक इंडिया का जो infrastructure सेक्टर है वो काफ़ी अच्छे से प्रोग्रेस होगा और पिछले 10 सालों में काफ़ी अच्छे से प्रोग्रेस हुआ है। तो इस etf के बारे में डिटेल में जानिए और इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो की शुरुआत में जिन लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो की शुरुआत में ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जानते हैं, एक बेसिक ओवरव्यू दे देता हूँ etf में क्यों इन्वेस्ट करना चाहिए, एडवांटेजेस क्या है etf के। सबसे पहला एडवांटेज अगर हम देखें तो trading फ्लेक्सिबिलिटी है। एक नॉर्मल स्टॉक्स की तरह आप उसे बाय सेल कर सकते हैं। नॉर्मली MUTUAL फंड्स जब हम इन्वेस्ट करते हैं तो उसे हम बाय सेल नहीं कर सकते, लेकिन etf में जब आप investment करते हैं तो नॉर्मल शेयर्स की तरह बाय सेल कर सकते हैं, यानी आपके हाथ में आपके SIP यूनिट्स या फिर MUTUAL FUND यूनिट्स या फिर etf यूनिट्स का कंट्रोल है। दूसरा, जितना हो सके etf जो है एक पर्टिकुलर सेक्टर बेस्ड होता है। इंफ्रा, इंफ्रा बीज ले लीजिए, बैंक बीज ले लीजिए, निफ्टी बीज ले लीजिए, मेटल बीज ले लीजिए, मिड कैप निफ्टी बीज ले लीजिए। तो एक पर्टिकुलर सेक्टर को आपको चूज करना है और उसे हम कहते हैं ट्रांसपेरेंसी। जितना हो सके उसी पर्टिकुलर सेक्टर में ही आपका पैसा लगेगा। कॉस्ट एफिशिएंट, नॉर्मल SIP और MUTUAL फंड्स में एंट्री एग्जिट लोड लेते हैं, लेकिन यहाँ पे आपका एंट्री एग्जिट लोड नहीं है क्योंकि एक नॉर्मल स्टॉक्स की तरह आप इसे बाय सेल कर रहे हैं, यानी कॉस्ट एफिशिएंट हो जाता है ये। चौथा, कन्वीनियंट, यानी आपके डीमेट अकाउंट में ही आपका etf का यूनिट्स रहेगा, यानी कन्वीनियंस काफ़ी है। जनरली जब SIP यूनिट्स हम, अ, बाय करते हैं या फिर MUTUAL FUND यूनिट्स बाय करते हैं तो हमें एक पर्टिकुलर डीमेट फॉर्म में रहता है या फिर नॉन डीमेट फॉर्म में रहता है, लेकिन etf जनरली डीमेट फॉर्म में आपके सामने ही नॉर्मल स्टॉक्स की तरह आपको हर दिन रिफ्लेक्ट होंगे।
डाइवर्सिफिकेशन जितना हो सके अलग अलग etf में इन्वेस्ट कीजिए। गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, निफ्टी बीज हो गए, इंफ्रा बीज हो गए, बैंक बीज हो गए, तो जितना हो सके डाइवर्सिफाइड कीजिए। जैसे आप अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाइड करते हैं उसी तरह etf को भी डाइवर्सिफाइड कीजिए। और रिस्क मैनेजमेंट काफ़ी अच्छे से हो सकता है यहाँ पे, क्योंकि आप ही इसके रिस्क मैनेजमेंट हर करेंगे। जैसे आप स्टॉक्स का रिस्क मैनेजमेंट करते हैं उसी तरह का, इसी तरीके से आप etf का भी रिस्क मैनेजमेंट ईजिली कर पाएंगे। तो जब जहाँ तक बात करी स्पेसिफिकली अगर हम इंडिया के infrastructure सेक्टर की बात करें तो आने वाले 10 सालों की बात करें जो ग्रोथ दिख रहा है वो करीबन हम स्पेसिफिकली अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ दिख रहा है, लेकिन हम बात करेंगे सिर्फ 2023 से 2028 तक। 2023 की बात करें तो इस समय अगर हम देखें तो infrastructure सेक्टर का जो अगर हम साइज देखें तो करीबन 186 बिलियन डॉलर्स के आसपास का है, लेकिन 2028 में ये हो जाएगा करीबन 295 बिलियन डॉलर्स के आसपास। तो अच्छा खासा ग्रोथ 2023 से 2028 में आने वाले 5 सालों में ही दिख रहा है। 186 बिलियन डॉलर्स से बढ़कर हो जाएगा करीबन 295 बिलियन डॉलर्स के आसपास। ये इंडिया का infrastructure कह सकते हैं ग्रोथ है आने वाले 5 सालों में। आपके स्क्रीन पे आपको ग्राफ दिख रहा है जिसमें सी ए जी आर ग्रोथ अगर हम देखें तो करीबन 9.57% के आसपास यहाँ पे ग्रोथ होगा इंडिया का infrastructure सेक्टर। अगर हम इकोनॉमिक सर्वे की बात करें जो 2021-22 में हुआ था, उसमें अगर हम देखें तो स्पेशली जो रोड नेटवर्क्स है इंडिया के वो सिग्निफिकेंटली ग्रो हुए हैं और जिस वजह से infrastructure सेक्टर जो है वो काफ़ी अच्छे से ग्रो होगा। अगर हम रोड नेटवर्क्स की बात करें तो 2020-21 में करीबन 13,327 किलोमीटर के रोड ऑलरेडी बन चुके थे। एज कंपेयर टू 19-20 की बात करें तो जहां पे 10,237 किलोमीटर के रोड बने थे। यानी आने वाले दो सालों में अगर हम देखें 2019, 2020 और 2020-2021, दो सालों में ही अगर हम नेटवर्क देखें तो करीबन 3000 किलोमीटर का नेटवर्क बढ़ चुका था यहाँ पे स्पेसिफिकली, स्पेसिफिकली रोड infrastructure का इंडिया में, और ये करीबन 30% ग्रोथ हुआ है। जहां तक इंडियन गवर्नमेंट की बात करें स्पेसिफिकली तो यहाँ पे करीबन 11,000 करोड़ का यहाँ पे बजट ऑलरेडी पंजाब, हरियाणा और राजस्थान ये तीन स्टेट की अगर हम बात करें तो इन तीन स्टेट में ही 11,000 करोड़ के रोड नेटवर्क्स के आने वाले कुछ सालों में बनेंगे, जिससे infrastructure सेक्टर अगर हम देखें तो काफ़ी अच्छे से बूम होगा। मार्च 2022 की बात करें स्पेसिफिकली तो जो, अ, एनआईएफ था वो करीबन 20,000 करोड़ के आसपास पहुंच गया था, यानी नेशनल investment फंड। तो नेशनल investment फंड की बात करें तो जो साइज बन चुका है 2022 एज पर मार्च 2022 20,000 करोड़ के आसपास आ चुका है। तो यानी अच्छा खासा ग्रोथ एनआईएफ में भी आपको दिख रहा है। Ministry of road transport and highways की बात करें तो करीबन यहाँ पे 68,000 करोड़ के आसपास यहाँ पे फंडिंग है 2022-23 में एज कंपेयर टू 2021-22, यानी 2022-23 में करीबन 68,000 करोड़ के आसपास ministry of road and transport and highways की तरफ से ये फंड पास हुआ है, जो 2021-22 से काफ़ी ज़्यादा है। तो ये सब पॉइंट क्लियरली डिक्लेयर कर रहे हैं कि आने वाले समय में इंफ्रा जो सेक्टर है इंडिया का वो काफ़ी अच्छे से ग्रो होगा। अब हम बात करेंगे निप्पॉन इंडिया इंफ्रा बीस के बारे में। एक बेहतरीन etf है जिसका इस समय करीबन रेट अगर हम देखें तो 640 के आसपास ये ट्रेड कर रहा है और अगर हम फंड साइज देखें तो करीबन 42 करोड़ के आसपास यहाँ पे फंड साइज है। एक्सपेंस रेशियो अगर हम देखें तो 1.03 के आसपास है। रिटर्न्स आपकी स्क्रीन पे आपको दिख रहे हैं। एक साल का रिटर्न देखें तो अठारह एटीन पॉइंट थ्री जीरो के आसपास यहाँ पे रिटर्न है। दो साल में 27.55 का रिटर्न्स, तीन साल में 93% का रिटर्न है, पाँच साल में 98% का रिटर्न, दस साल में 187% का रिटर्न और 2010 से लेके अब तक जब से ये फंड की शुरुआत हुई है तब से लेके 70.52% का इसने अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न दिया है। तो काफ़ी अच्छे से इसने अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न दिया है। अगर SIP की बात करें, एनएवी की बात करें यहाँ पे, तो एवरेज जो रिटर्न्स आ रहा है एक साल में वो है करीबन 15.6, दो साल में twenty one, twenty point nine eight यानी ऑलमोस्ट 21%, तीन साल में 34% का रिटर्न है, पाँच साल में 62% का रिटर्न, दस साल में 89% का रिटर्न है। तो एब्सोल्यूट रिटर्न अगर हम देखें तो काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रहा है। जहाँ तक अगर पोर्टफोलियो टर्नओवर की बात करें तो 63% पोर्टफोलियो टर्नओवर है और कैटेगरी एवरेज टर्नओवर देखें तो करीबन 34.74% के आसपास है। इक्विटी अगर हम देखें पोर्टफोलियो में तो करीबन 99.28 पूरा अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट इक्विटी स्टॉक्स है इसके अंदर, और नंबर ऑफ स्टॉक्स अगर हम देखें तो 31 स्टॉक्स है इस पर्टिकुलर etf में। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अगर टॉप 10 स्टॉक्स की बात करें इस etf में तो Reliance Industries, L and T, Bharti Airtel, National Thermal Power Corporation यानी NTPC, UltraTech Cement, Power Grid, Oil and Natural Gas यानी ONGC, Adani Ports, Grasim Industries और साथ ही में अपोलो हॉस्पिटल्स। ये टॉप 10 स्टॉक्स है इस पर्टिकुलर 31 स्टॉक्स में से। अगर हम सिंपल तरीके से कैलकुलेशन करते हैं इस पर्टिकुलर स्टॉक, अ, इंफ्रा बीज में, अगर आप हर महीने 10,000 का investment करते हैं और अगर एवरेज में 16% का रिटर्न पकड़ता हूँ, 10 साल तक investment कीजिए तो आपका investment अमाउंट हो जाएगा करीबन 12 लाख रुपए। 10 साल के बाद जो मैच्योरिटी अमाउंट होगा वो होगा twenty nine lakh sixty four thousand के आसपास, यानी रिटर्न्स मिलेंगे आपको 17,64,000 के आसपास। तो 12 लाख आपने इन्वेस्ट किए, सामने रिटर्न्स मिले 17,64,000, मैच्योरिटी अमाउंट बन जाता है twenty nine lakh sixty four thousand seven one five के आसपास। तो बेहतरीन etf है, इस etf में आज ही इन्वेस्ट कीजिए। आने वाले समय में ये etf आपके आने वाले जनरेशन को मल्टी बैगर के पॉइंट ऑफ व्यू से रिटर्न देगा। इस etf के बारे में और भी डिटेल में जानना है तो कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए, और भी डिटेल में आपको आंसर्स मिल जाएंगे इस etf के बारे में। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए फिर से एक बार जिन लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो के एंड में भी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको देखते रहे। आपके स्क्रीन पे आपको दो स्क्रीनशॉट दिख रहे हैं। सबसे पहला स्क्रीनशॉट दिख रहा है यूट्यूब लाइव, जिसमें एवरी सैटरडे दोपहर को 3 से 3:30 के बीच में यहाँ पे आपको स्पेसिफिकली जितने भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए, उसी समय उसके आंसर्स लीजिए। और दूसरा है यहाँ पे एडवाइजरी प्रोडक्ट, जिसमें 30 डेज, 60 डेज, 90 डेज तीन तरीके के पैकेजेस है, जिसमें आपको intraday intraday base, delivery base और एफ एन ओ बेस कॉल्स दिए जाएंगे। एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो का मैनेजमेंट होगा। तो जितनी जल्दी हो सके एडवाइजरी प्रोडक्ट में अलॉटमेंट लीजिए, साथ ही में यूट्यूब लाइव में जुड़िए, डबल बेनिफिट के साथ अपने पोर्टफोलियो को और भी बेहतर बनाइए। आशा करता हूँ आज का जो वीडियो आपको पसंद आ रहेगा। देखते रहिएगा इस चैनल को और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। Thank you.